तो इस वाले क्वेश्चन को देखो प्यारे बच्चों, इसमें क्या कहा जा रहा है कि अपने पास यहाँ पे रेडियो एक्टिविटी सैंपल है, two radioactive A and B, decay constant यहाँ पे दिया हुआ है, टी इज इक्वल टू जीरो पे, सेम नंबर ऑफ nuclei है, ठीक है। तो रेशियो जो है, जो बचा हुआ है उसका रेशियो वन अपान ई कितने टाइम बाद हो जाएगा। तो आई होप कि आपको ये जो बचा हुआ जो decay constant वाला ये जो फार्मूला है वो आपको याद होगा कि n is equal to N naught और e की पावर माइनस फाइव यहाँ से लैम्डा और t। अगर ये फार्मूला आपको याद है लैम्डा t वाला, ये वाला, तो ये जो t टाइम बाद एन नॉट जो बचा हुआ है उसका इक्वेशन है। तो यही दो बार लगा देना है। एक बार मैं एक्स वन के लिए लगा, लगा देता हूँ, फॉर यहाँ से फॉर ए के लिए लगा देता हूँ। तो फॉर ए के लिए लगा दूँ तो यहाँ से N one N one N naught और ई की पावर माइनस यहाँ से five lambda T equation number first, ठीक है। और यहाँ से बी के लिए for N two N naught E की पावर माइनस और लैम्डा टी दैट इज यहाँ से टू। तो यहाँ से जो बचा हुआ है ये वाला, तो N one upon N two जो बचा हुआ उसका रेशियो ये दिया हुआ है वन अपान ई का होल स्क्वायर हो जा रहा है। और यहाँ से जब डिवाइड करोगे तो ई की power minus five lambda T और इधर ई की पावर लैम्डा टी, क्योंकि एन नॉट सेम था, तो यहाँ पे बन जाएगा ई की पावर माइनस टू और ई की पावर फाइव लैम्डा टी और यहाँ से प्लस लैम्डा टी, तो ई की power minus four lambda T. तो यहाँ से minus two is equal to minus four lambda T, तो टी इज इक्वल टू आ जाएगा यहाँ से टू अपान फोर लैम्डा, मतलब यहाँ से वन बाई टू लैम्डा। तो इतने टाइम बाद one by two lambda time बाद जो रेशियो है वो ये कंडीशन फुलफिल हो जाएगी। आई होप कि आपको मज़ा आ गया होगा। Thank you.